कूटा के जहलावाड हाईवे पर तेज रफतार एक ट्रक ने वैन को टकर मार दी और इस हाथसे में एक 6 साल की मासूम की मौत हो गई और आधा दर्जन से भी जादा लोग गंभी रुप से घायल हो गई घायलों में 3 की हालत अभी भी गंभीर बनी हुई है वैन चालक ने बताया कि पूरा परिवार एक कारिकरम में शामिल होने के लिए जहलावाड जा रहा था और तभी मंडाना के पास तेज गती से आ रहे एक ट्रक ने उन्हें टक कर मार दी जिसे वैन पूरे तरह से अक्षातिक रस्त हो गई इस घटना के सूचना मिलने पर मेंडाना थाना पुलिस मौके पर पहुची और घायलों को अस्पताल पहुचाया फिलाल पुलिस पूरे मामले की अब जांच कर रही है